राधे राधे दोस्तों, आज हम आपको सुनाएंगे एक राजकुमारीऔर मूर्तिकार की प्रेम कहानी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। बहुत समय पहले की बात है, एक राजा था वीर प्रताप सिंह। उसका राज्य बहुत बड़ा था और उसके एकलौती राजकुमारी थी जिसका नाम अवंतिका था। राजकुमारी अवंतिका बहुत ही खूबसूरत और दयालु थी। राजकुमारी अवंतिका अपने नगर के एक मूर्तिकार देवनारायण से प्रेम करती थी और रात को चोरी छुपे देवनारायण से मिलने जाती थी। रात्रि का दूसरा पहर था और एक पीपल के वृक्ष के तले अवंतिका अपने प्रेमी देवनारायण की गोद में सिर रखकर उससे बातें कर रही थी। अवंतिका देवनारायण से कहती है, देव, मैं सदैव यही सोचा करती थी कि मैं कभी किसी से प्रेम नहीं करूंगी। मेरे पिताश्री मेरा विवाह जिससे भी करना चाहेंगे मैं उसी से कर लूंगी, किंतु अब मुझे बहुत डर लगता है कि मेरे पिताश्री मेरा विवाह किसी और से ना कर दें। मैं यदि तुमसे अलग हुई तो कैसे रह पाऊंगी तुम्हारे बिना। मैं स्वयं, देवनारायण कहने लगा, मैं स्वयं भी तुमसे अलग नहीं होना चाहता और ना ही तुम्हें मैं कभी अलग होने दूंगा। मैं तुम्हारे पिताश्री से शीघ्र ही हम दोनों के संबंध में बात करूंगा। देव नारायण अवंतिका को समझा रहा था। देव अवंतिका कहने लगी, किंतु देव, तुम तो एक मूर्तिकार हो और मैं इस राज्य की राजकुमारी हूँ। हमारे पिताश्री हम दोनों के संबंध को किस प्रकार स्वीकार करेंगे, मुझे यह समझ नहीं आता। अवंतिका चिंतित हो गई। तो देवनारायण कहने लगा, अवंतिका, मैं उनसे कहूँगा, महाराज, मैं आपकी पुत्री से अत्यधिक प्रेम करता हूँ, उसे सदैव प्रसन्न रखने का प्रयास करूँगा, वो मेरी बात अवश्य मान लेंगे। तो अवंतिका कहने लगी, देव, तुम मेरे पिताश्री के स्वभाव को नहीं जानते हो, तुम उन्हें नहीं पहचानते हो। वह बहुत ही जो क्रोधित प्रवृत्ति वाले, वे क्रोध में किसी के भी साथ कुछ भी कर सकते हैं। अवंतिका देवनारायण से कह रही थी। तो देवनारायण कहने लगा, वे यदि तुमसे प्रेम करते होंगे तो राजकुमारी तुम्हारी प्रसन्नता हेतु इस संबंध को जरूर स्वीकार कर लेंगे। तो राजकुमारी कहने लगी, मुझे तो अत्यधिक डर लग रहा है, ना जाने हमारे प्रेम का क्या परिणाम होने वाला है। देवनारायण कहने लगा, अवंतिका, मुझ पर विश्वास रखो, मैं सदैव तुम्हारे संग हूँ। और फिर इतना कहकर अवंतिका देवनारायण के हृदय से लग गई और दोनों के बीच में कोई अंतर नहीं रहा। दोनों एक दूसरे के अंग पास में समा गए।
प्रातः होने को थी। जिस वृक्ष के तले दोनों रात्रि भर थे, उस वृक्ष पर अब पक्षियों की आवाजें आ रही थीं। अवंतिका की आंख खुल गई और वो देवनारायण से बोली, देव, अब मुझे जाना होगा, प्रातः होने वाली है। तो देव कहने लगा, कुछ और समय रुको ना राजकुमारी, अभी मेरा जी नहीं भरा है। तो अवंतिका कहने लगी, नहीं रुक सकती देव, पिताश्री को अगर मालूम हो गया तो मैं उन्हें क्या उत्तर दूंगी। और यही देवनारायण कहने लगा, तुम महाराज से यही कहना कि तुम मुझसे प्रेम करती हो। तो राजकुमारी कहने लगी, ये मजाक का समय नहीं है देव, अब मैं जाती हूँ। और इतना कहकर राजकुमारी वहां से उठकर खड़ी हो गई और देव उसे जाते देखकर बोला, अवंतिका, एक बार हृदय से लग जाती तो अच्छा होता, तुम्हारे आने की प्रतीक्षा का समय सरलता से कट जाता। तो राजकुमारी देवनारायण का प्रेम देखकर भावुक हो गई और उसके हृदय से लग गई। और उसके हृदय से लगे लगे हुए राजकुमारी कहने लगी, अब जाऊं कि अभी भी कुछ शेष, शेष बचा हुआ है? तो देवनारायण कहने लगा, मेरी तो यही इच्छा है कि तुम कभी भी ना जाओ, परंतु तुम्हारा जाना भी आवश्यक है, इसलिए ठीक है। राजकुमारी कहने लगी, अब मैं चलती हूँ। और इतना कहकर राजकुमारी अवंतिका वहां से जाने लगी तो देवनारायण उदास खड़ा देखता रहा। राजकुमारी छुपते छुपाते राजमहल पहुंची तो वहां का दृश्य देखकर उसकी आंखें खुली की खुली रह गईं, क्योंकि उसके कक्ष के सामने उसके पिताश्री महाराज वीर प्रताप सिंह खड़े थे। उन्होंने जैसे ही जो अवंतिका को देखा तो पूछा, कहाँ से आ रही हो राजकुमारी? तो राजकुमारी कहने लगी, जी पिताश्री, मैं तो वाटिका में गई थी। प्रातःकाल की स्वच्छ वायु शरीर के लिए बहुत लाभदायक होती है। तो राजा ने कहा, सत्य कह रही हो राजकुमारी? तो राजकुमारी कहने लगी, जी हाँ पिताश्री, आपसे झूठ बोलने की मुझे क्या आवश्यकता है भला। राज, राजा कहने लगे, किंतु राजकुमारी दासी तो कह रही थी तुम रात्रि से अपने कक्ष में नहीं हो। तो उसने जो उसे ध्यान कहने लगी, नहीं पिताश्री, दासी ने ध्यानपूर्वक नहीं देखा होगा, मैं तो यहीं थी। तो राजा कहने लगे, ठीक है, अपने कक्ष में जाओ और स्नान आदि के बाद मुझसे मेरे कक्ष में आकर मिलो, तुम्हें एक आवश्यक बात कहनी है। राजा यह कहकर अपने कक्ष की तरफ चले गए। राजकुमारी कहने लगी, जी पिताश्री। और इतना कहकर राजकुमारी अपने कक्ष में आई और वहां आकर उसने चैन की सांस ली। उसने मन में सोचा, आज तो बस पिताश्री को मालूम ही होने वाला था मेरे प्रेम प्रसंग के बारे में।
और वो अपने रेशमी बिस्तर पर विश्राम करने लगी और देव नारायण को याद करके मुस्कुराने लगी। देव नारायण की बातों को याद करके उसने लज्जा से अपनी आंखें भींच ली थी। कुछ समय पश्चात वह स्नान आदि करके अपने पिताश्री के कक्ष में पहुंची। वहां महाराज ने उसे आसन ग्रहण करने को कहा तो राजकुमारी चुपचाप उस आसन पर बैठ गई। तब महाराज बोले, आज चंदनगढ़ के राजकुमार आने वाले हैं और उनके स्वागत की तैयारियां तुम्हें करनी है। राजकुमारी कहने लगी, जी अवश्य, मैं तैयार हूँ। तो तुम्हें क्या मालूम है? राजा कहने लगे, वो क्यों आने वाले हैं? तो राजकुमारी कहने लगी, जी महाराज, मुझे क्या पता होगा। तो राजकुम राजा कहने लगे, राजकुमारी, मैं चाहता हूँ तुम्हारा संबंध उनके साथ जुड़ जाए। राजा ने इतना कहा तो राजकुमारी कहने लगी, पिताश्री, इसमें इतनी शीघ्रता क्यों? तो राजा कहने लगा, पुत्री, हर पिता चाहता है उसकी पुत्री को अच्छा सा वर, वर मिले जो देखने में सुंदर हो और जिसके पास धन की कमी ना हो। राजकुमार अभय में मुझे ये सब गुण दिखाई देते हैं, वह तुम्हारे लिए सब तरह से योग्य है, इसलिए मुझे लगा तुम्हारा संबंध उसके साथ होना चाहिए। तो राजकुमारी कहने लगी, परंतु पिताश्री, मैं उनसे विवाह नहीं कर सकती। राजा कहने लगे, पर क्यों पुत्री? तो राजकुमारी कहने लगी, पिताश्री, मैं किसी और से प्रेम करती हूँ। महाराज ने पूछा, क्या वो किसी राज्य का राजकुमार है? तो रा, राजकुमारी कहने लगी, जी नहीं पिताश्री, वो तो हमारे राज्य का मूर्तिकार देव नारायण है। राजा कहने लगे, वो साधारण सा मूर्तिकार, तुम उससे प्रेम करती हो? तो राजकुमारी ने कहा, जी पिताश्री, मैंने उसे वचन दिया है, मैं उससे ही विवाह करूंगी। महाराज कहने लगे, किंतु मैं कभी भी नहीं चाहूंगा कि तुम उससे विवाह करो। राजकुमारी कहने लगी, पिताश्री, मैं उनसे प्रेम करती हूँ और किसी के लिए मेरे हृदय में कोई स्थान नहीं है। और राजा कहने लगे, राजकुमारी, ये प्रेम व्रेम केवल चार दिनों का आकर्षण है, धन के बिना जीवन संभव नहीं है। वो मूर्तिकार भला तुम्हें किस प्रकार प्रसन्न रख सकता है? तुम्हें राजसी भोग विलास का अभ्यास है, पुत्री, तुम एक गरीब मूर्तिकार के साथ कैसे रहोगी? राजकुमार होगा तो तुम्हारी हर सुविधा का अच्छे से ख्याल रखेगा। राजकुमारी कहने लगी, पिताश्री, धन संपत्ति और वैभवी संसार में सब कुछ नहीं है। एक सुंदर हृदय में व्यक्ति के संग जीवन बिताना ही सौभाग्य की बात है। राजकुमारी ने अपने पिता से कहा तो राजा कहने लगे, पुत्री, किंतु जब भूख लगेगी तो क्या खाओगी? धन के बिना जीवन इतना सरल नहीं है जितना तुम समझती हो। उस राजकुमारी कहने लगी, पिताश्री, मैं उसके संग किसी भी स्थिति में रह लूंगी, परंतु आप कितने भी धनी व्यक्ति के संग मेरा विवाह कर दो तो मैं कभी भी प्रसन्न नहीं रह पाऊंगी। राजकुमारी ने कह दिया तो महाराज कहने लगे, यदि तुम्हें ऐसा लगता है तो मैं आज उस देवनारायण से उसके निवास स्थान पर जाकर इस संबंध में बात करता हूँ कि तुम मेरी पुत्री हो और मैं तुम्हें कभी दुखी नहीं देख सकता। यदि राजकुमार अभय आते हैं तो तुम उसे व्यवहारिक बातें तो कर सकती हो ना, तब तो तुम्हें कोई आपत्ति नहीं होगी। उन्होंने विवाह के विषय में कुछ नहीं कहूंगा मैं। अब तो प्रसन्न होना राजकुमारी, महाराज कहने लगे। तो राजकुमारी अवंतिका कहने लगी, जी पिताश्री, मुझे आपसे यही आशा थी। तो राजा कहने लगे, ठीक है, मैं रात्रि में जाऊंगा और मूर्तिकार देवनारायण के पास, तब तक तुम निश्चिंत रहो। राजकुमारी कहने लगी, पिताश्री, मैं आपके निर्णय से बहुत अधिक प्रसन्न हूँ। आप जैसे पिता को पाकर मैं धन्य हो गई। और ऐसे ही एक दिन व्यतीत हो गया। राजकुमार अभय के आने पर राजकुमारी अवंतिका ने उससे व्यवहारिकता दिखाई और बिना किसी संदेह के उनका स्वागत किया और उनका पूरा ख्याल रखा। रात्रि हुई तो महाराज अपने कुछ सैनिकों के संग अपने रथ पर बैठकर देवनारायण के निवास स्थान पर पहुंचे और अपने द्वार पर महाराज को देखकर देवनारायण बहुत प्रसन्न हुआ और मन में सोचा कि जरूर अवंतिका ने उनके संबंध में बात करने के लिए भेजा है। वो शीघ्र ही महाराज के पास आया और हाथ जोड़कर उनको प्रणाम करके उनका स्वागत करते हुए बोला, महाराज, आप यहाँ पधारे हैं, आपको यहाँ देखकर मुझे बड़ी प्रसन्नता हुई है। राजा कहने लगे, परंतु तुम्हारी करनी से मैं बिल्कुल प्रसन्न नहीं हूँ, मैं आपका आशय नहीं समझा। देवनारायण कहने लगा। तब राजा ने कहा, अब तुम इतने भी बुद्धिहीन नहीं हो जो मेरी बात न समझ सको। बुद्धिमान हो तभी तो तुमने एक राजकुमारी को अपने प्रेम जाल में फंसाया है। महाराज ने कहा। महाराज की बात सुनकर देवनारायण एक क्षण को चिंता में पड़ गया। तभी उसने सोचा और बोला, महाराज, आपका कथन सही नहीं है, मैं राजकुमारी से प्रेम करता हूँ। तो राजा कहने लगे, हाँ हाँ, राज्य की इकलौती राजकुमारी है और मेरे बाद सब कुछ अवंतिका को ही मिलेगा। यही सोचकर तुमने उसको जीवन साथी बनाने की योजना बनाई होगी, महाराज कह रहे थे। तो देवनारायण कहने लगा, महाराज, आपकी सोच गलत है, मेरे मन में ऐसा कुछ नहीं है। तो महाराज बोले, तो क्या आप नहीं चाहते अवंतिका और तुम्हारा विवाह हो?
तो देवनारायण कहने लगा, मैं चाहता हूँ, मैं उससे प्रेम करता हूँ और मैं उससे प्रेम भूत ही उससे विवाह करना चाहता हूँ और मैं उसके बिना नहीं रह सकता महाराज, मैं उसे सच्चे हृदय से प्रेम करता हूँ। महाराज एकदम चिल्लाकर बोले, नहीं, तुम जैसे भिखारी से मैं अपनी पुत्री का विवाह कभी नहीं करूँगा। और इतने में महाराज ने अपने सैनिकों को आदेश दिया कि इस अपराधी को मारकर किसी नदी में बहा दो। सैनिकों ने महाराज के आदेश का पालन किया और देवनारायण पर जो प्रहार करना आरंभ कर दिया। कुछ ही क्षणों में देवनारायण अचेत होकर धरती पर गिर पड़ा। सैनिकों ने देवनारायण को उठाया और नदी की ओर बढ़ चले। वे नदी पर पहुँचे और देवनारायण को नदी में बहा दिया। इधर जब महाराज राजमहल लौटे तो अवंतिका ने उत्सुकता से महाराज से पूछा, पिताश्री, क्या उत्तर दिया है देवनारायण ने? तो राजा कहने लगे, राजकुमारी, तुमसे उसकी बात कैसे कहूँ पुत्री, वो तो केवल तुमसे प्रेम का अभिनय कर रहा था। क्या कह रहे हो आप पिताश्री? अवंतिका बड़ी हैरान थी। राजा कहने लगे, हाँ पुत्री, मैंने उसे तुम संग विवाह का प्रस्ताव रखा था तो वह बोला कि मुझे पहले अपने राज्य का राजा घोषित करो, तभी आपकी पुत्री से मैं विवाह करूँगा। यह सुनकर मेरा हृदय कांप उठा। पुत्री, तुम एक दम्भी से प्रेम कर बैठी हो और ऐसे व्यक्ति से मैं अपनी पुत्री का विवाह नहीं कर सकता। तब यह सोचकर मैंने उससे कहा कि अब मैं तुम जैसे व्यक्ति से अपनी पुत्री का विवाह नहीं करना चाहता। तो देवनारायण ने कहा कि वह भी तुम्हारी पुत्री से विवाह नहीं कर सकता। मुझे तो इस राज्य का राजा बनना था, तभी तो मैंने अवंतिका से प्रेम का झूठा अभिनय किया। मैं अब ये राज्य छोड़कर किसी और राज्य में चला जाऊंगा। संसार में और भी तो राजकुमारियां हैं, केवल अवंतिका ही तो नहीं। और पुत्री, उसने यह भी कहा, आप चिंतित ना हो, मैं प्रातः होते ही यहाँ से चला जाऊंगा। अवंतिका जैसी रूपवती मुझे और भी मिल जाएंगी। मुझे रूप रूपवती स्त्री तो चाहिए, परंतु उसके संग में राज्य का उत्तराधिकारी भी बनना है। अवंतिका नहीं तो कोई और ही सही। उसकी ऐसी विषभरी बातों से पुत्री मेरा हृदय बिंध गया और मैं वहां और नहीं रुक सका, वापस आ गया। ये पिता आज पराजित हो गया पुत्री, तेरी प्रसन्नता के लिए तो वो तेरा मनपसंद संगी ना ला सका मैं तुझे, मुझे क्षमा कर दे मेरी पुत्री, मैं विवश हूँ। महाराज ने अभिनय करते हुए अवंतिका से कहा।
अपने पिता की ऐसी दशा देखकर अवंतिका, जो उसकी पुत्री थी, उसका मन भी द्रवित हो गया और उसने देवनारायण के प्रति उसे घृणा हो गई। अब वो देवनारायण को भूलने का प्रयास करने लगी। देवनारायण उसके साथ साथ उसके पिता का भी अपमान कर चुका था, इसे वो सहन नहीं कर सकती थी। उसका हृदय पीड़ा से चित्कार कर उठा। ऐसे ही महीने, दो महीने व्यतीत हुए और उसे एक दिन पता चला कि राजकुमारी माँ बनने वाली है। वो इस चिंता में इतनी ग्रसित हो गई कि अब उसका स्वास्थ्य धीरे धीरे गिरने लगा। यह बात महाराज तक पहुंची और उन्होंने शिशु के जन्म तक अपनी बहन के घर उसे भेज दिया। धीरे धीरे समय बीत रहा था और संग संग ही अवंतिका की प्रतीक्षा भी। उसे अभी भी विश्वास था कि देवनारायण का हृदय परिवर्तन हो जाए और वह उसके पास लौट आए। अवंतिका कभी आंसू बहाती तो कभी विचलित हो उठती थी। ज्यों-ज्यों उसके गर्भ में शिशु का आकार बढ़ रहा था, त्यों-त्यों उसकी चिंता बढ़ती जाती। वो कभी-कभी अपने जीवन से निराश हो उठती, किंतु जब शिशु उसके गर्भ में तरह-तरह की गतियां करता तो वह प्रसन्नता से रो पड़ती। वह सोचती, यदि इस समय देवनारायण उसके पास होता तो वह बच्चे की गतिविधियों के बारे में उससे बातें करती तो कितना प्रसन्न होता मुझे प्रसन्न देखकर वो। और यह सब सोचकर वह दुख से कराह उठती, क्योंकि ये तो केवल एक सपना था। देवनारायण तो सदैव के लिए उसे छोड़कर जा चुका था। जीवन में वो सब कुछ कभी नहीं मिलता जो हम चाहते हैं। अवंतिका अपने जीवन में जो समझौता कर चुकी थी, ऐसे ही सुख और दुख के भावों को लेकर अवंतिका ने कुछ माह बाद एक शिशु कन्या को जन्म दिया। कन्या के जन्म के बाद अवंतिका अचेत अवस्था में थी। तब उसकी बुआ चंद्रवती ने अपने भाई वीर प्रताप सिंह से कहा कि जब तक अवंतिका को होश आता है उससे पहले ही हमें इस कन्या के जन्म के बारे में उसे नहीं बताना है। जब उसे होश आएगा तो उससे कह दिया जाएगा कि उसने एक मृत कन्या को जन्म दिया था। परंतु वह जब होश में आई तो उसने पूछा कि मेरा बच्चा कहाँ है? तब उसकी बुआ ने कहा कि तुमने एक मृत कन्या को जन्म दिया है। तब अवंतिका ने कहा, तो वह है कहाँ? तब उसकी बुआ चंद्रवती कहने लगी, बेटी मृत कन्या का तू क्या करती, तुझे कष्ट ही होता उसे देखकर, इसलिए हमने पहले ही उसे धरती के तले उसके यथा स्थान पर पहुंचा दिया।
अवंतिका की बुआ चंद्रावती जो अवंतिका को समझाने लगी। अवंतिका कहने लगी, बुआ, एक बार तो मुझे उसे देखने दिया होता। और अवंतिका क्रोध से चीख पड़ी। तब उसकी बुआ कहने लगी, बेटी, तू उसे देखकर अश्रु ही बहाती, इससे तेरे स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ता, इसलिए मैंने उसे तुझसे दूर कर दिया। चंद्रावती उसको समझा रही थी। यह सुनकर अवंतिका गहरे शोक में डूब गई। अब वह ना तो हंसती थी और ना ही किसी से बोलती थी। वो अब अपने राजमहल भी लौट आई थी, किंतु यहाँ आकर भी उसके मुख पर हंसी का बसेरा नहीं हुआ था। राजा ने अत्यधिक प्रयास किया कि अपनी पुत्री अवंतिका को प्रसन्न किया जाए, किंतु कोई भी परिणाम सामने नहीं आया। तब उन्होंने उसे आखेट हेतु वन ले जाने का विचार किया और वे अपने सैनिकों, दास दासियों समेत वन में अपनी पुत्री अवंतिका के साथ निकल पड़े। वन में उन्होंने अभी दो दिन ही बीते थे कि वहां पर चंदनगढ़ के राजकुमार अभय भी आ पहुंचे और राजकुमारी अवंतिका को उदास देखकर उसकी उदासी का कारण पूछा। तब अवंतिका ने उन्हें सब कुछ सच सच बता दिया। यह सुनकर राजकुमार अभय बोले, अवंतिका, एक बात कहूँ? तो अवंतिका कहने लगी, जी कहिए। तब राजकुमार ने कहा, जीवन में अल्प विराम तो लेना चाहिए, किंतु पूर्ण विराम भूलकर भी नहीं लेना चाहिए। तब राजकुमारी कहने लगी, मैं आपका मतलब नहीं समझी राजकुमार। तो राजकुमार कहने लगे, मेरे कहने का मतलब यह है कि अब आपको विवाह कर लेना चाहिए और अपने अतीत को भूलकर एक नए जीवन में प्रवेश करना चाहिए। कब तक आप अपने अतीत को लेकर आंसू बहाती रहेंगी? ये संसार अत्यधिक सुंदर है, आप इस संसार में रमने का प्रयास करें। जीवन बहुत बड़ा है, इससे प्रसन्नता पूर्वक आप जिएंगी तो जीवन बहुत खुश लगेगा। राजकुमार की बातें सुनकर राजकुमारी अवंतिका ने कहा, मैं किसी भी व्यक्ति के संग राजकुमार विश्वासघात करके विवाह नहीं कर सकती। जिसे भी मेरी सच्चाई मालूम हो जाएगी तो वह भला मुझसे क्यों विवाह करना चाहेगा, क्योंकि मैं तो अपवित्र हो चुकी हूँ। राजकुमारी जब राजकुमार से कह रही थी तो राजकुमार कहने लगा, यदि मैं आपसे आपके विषय में जानने के बाद भी आपसे विवाह करना चाहूँ तो क्या आप मुझे इसकी अनुमति देंगी? राजकुमार अभय ने कहा। तो राजकुमारी कहने लगी, आप क्यों मुझसे विवाह करना चाहते हैं? मैं आपके योग्य नहीं हूँ। तब राजकुमार ने कहा, मुझे ऐसा नहीं लगता कि आप मेरे योग्य नहीं हैं। भूल सबसे हो जाती है, लेकिन उसका पश्चाताप भी तो किया जा सकता है। राजकुमार ने जो राजकुमारी को समझाया तो राजकुमारी ने कहा, मेरी भूल क्षमा के योग्य नहीं है राजकुमार, परंतु राजकुमार कहने लगा, आप तो मेरे योग्य हैं, मेरे लिए यही अत्यधिक सही है। तनिक राजकुमारी कहने लगी, मुझे समय दीजिए। और इसके बाद राजकुमारी ने राजकुमार अभय से विवाह हेतु अत्यधिक सोच विचार किया और अंत में वह विवाह के लिए राजी हो गई। इससे राजा बहुत प्रसन्न हुआ। कुछ दिनों के भीतर ही विवाह संपन्न भी हो गया। राजकुमारी, राजकुमार अभय के संग विवाह करके चंदनगढ़ उनकी रानी बनकर आ गई। राजा इस विवाह से अत्यधिक प्रसन्न था। विवाह के कुछ समय पश्चात अवंतिका अपने पति अभय के संग वापस अपने पिता से मिलने पहुँची। तो राजा ने अपनी पुत्री और अपने दामाद के स्वागत के लिए बहुत अच्छे प्रबंध किए थे। राजकुमारी अब अत्यधिक प्रसन्न थी। अभय का संग पाकर उसे देवनारायण का लालच और कायरता जब भी याद आती तो उसका मन उसके प्रति घृणा से भर जाता। किंतु जब वो अभय की आँखों की ओर देखती तो उसका मन उसके प्रति प्रेम और कृतज्ञता से भर जाता। उसकी दृष्टि में अभय एक महापुरुष था। वो तभी एक रात्रि राजा के कक्ष में राजकुमार अभय कहने लगा, महाराज, मैंने आपके आदेश पर आपकी पुत्री से विवाह तो कर लिया। अब आप शीघ्र ही अपना सारा राजपाट मुझे सौंपकर वन को प्रस्थान कीजिए। राजा कहने लगे, किंतु मुझे राजकुमार अभी कुछ और समय दीजिए। किंतु राजकुमार कहने लगा, मेरे पास और अधिक समय नहीं है। ये तो राजा कहने लगा, ये तो आप मुझ पर दबाव डाल रहे हैं, यह उचित नहीं है राजकुमार। तो राजकुमार कहने लगा, और जो आपने किया क्या वो उचित था? यदि मैंने आपकी पुत्री को आपकी सारी सच्चाई बता दी तो महाराज उसकी दृष्टि में आपका स्थान गिर जाएगा। तब राजा कहने लगा, आप ऐसा कुछ भी नहीं करेंगे राजकुमार। तो राजकुमार ने कहा, तो शीघ्र ही मुझे इस राज्य का उत्तराधिकारी बना दीजिए। राजा ने कहा, मैं शीघ्र ही इस कार्य को संपन्न करता हूँ। आप इस समय निश्चिंत होकर अपने कक्ष में जाएँ, अवंतिका आपकी प्रतीक्षा कर रही होगी। तो राजकुमार अभय अपने कक्ष में वापस लौट आया। इधर राजा अब चिंता में पड़कर अपने कक्ष में टहल रहा था। तभी उसकी बहन चंद्रवती ने उसके कक्ष में प्रवेश किया। चंद्रवती को देखकर राजा बोले, चंद्रवती, तुम यहाँ क्यों आई हो? किसी को संदेह हो गया तो? तब चंद्रवती कहने लगी, भ्राता, संदेह तो मंदिर के पुजारी को भी हो गया था, जब उसने कन्या को राजसी वस्त्रों में लिपटा हुआ देखा था।
वो मुझसे पूछने लगा कि तुम ये किसकी कन्या को मुझे सौंप रही हो? तब मैंने कहा कि ये मुझे मार्ग में झाड़ियों में पड़ी हुई मिली थी, किंतु उसे तब भी विश्वास नहीं होता, इसलिए मैंने उसे सारी सच्चाई बता दी थी। ये राजकुमारी अवंतिका की अनचाही पुत्री है, किंतु तुम इस विषय में किसी से कुछ मत कहना। मैंने उससे वचन लिया और वह पुजारी मान भी गया। ये उचित नहीं हुआ, राजा ने कहा। चंद्रावती, भविष्य में कहीं ये सच्चाई अवंतिका के जीवन में भूकंप न ला दे। राजा ने अपनी चिंता प्रकट करते हुए अपनी बहन से कहा तो चंद्रावती कहने लगी, ऐसा कुछ नहीं होगा भ्राता, आप निश्चिंत रहें। अब मैं अपना उपहार लेकर ही जाऊंगी, इतना बड़ा भेद जो छुपाया है मैंने। राजा कहने लगे। विवश होकर जो राजा ने जो चंद्रावती को सोने की मोहरें और बहुमूल्य आभूषण देते हुए कहा, ये भेद कभी भी उजागर नहीं होना चाहिए, नहीं तो तुम जानती हो कि इसका परिणाम क्या होगा। तब उसकी बहन चंद्रावती बोली, जी मुझे मालूम है। और अब ये भी याद रहे, राजा ने कहा, भविष्य में तुम मुझसे मिलने का प्रयास भी नहीं करोगी। तब चंद्रावती कहने लगी, भ्राता, जब धन समाप्त हो जाएगा तो विवश होकर याद करना ही पड़ेगा। तो राजा कहने लगा, मैं धन तुम्हें पहुंचा दिया करूंगा, परंतु तुम्हें यहाँ आने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो चंद्रावती कहने लगी, ये तो बहुत ही अच्छा होगा भ्राता। और इतना कहकर चंद्रावती वहां से चली गई। इधर राजा अब अधिक चिंता में थे, क्योंकि वे अपने ही बुने जाल में बुरी तरह फंस चुके थे। और उधर कुछ मछुआरों को मछलियां पकड़ते हुए एक व्यक्ति मिला था, जिसे एक मछुआरा शंकर अपने संग अपनी झोपड़ी में ले गया। उसने उसका उपचार करवाया। सचेत होने पर शंकर ने उस व्यक्ति से पूछा, आप कौन हैं महाशय और कहाँ से आए हैं? यह सुनकर वह व्यक्ति बोला था, जी मुझे कुछ भी याद नहीं है। वो देवनारायण था और जीवित था और वह अपना अतीत भूल चुका था। उसके मस्तिष्क में गहरी चोट लगी थी, इसलिए उसको कुछ याद नहीं था। तब शंकर ने कहा, कोई बात नहीं, आप मेरे साथ मेरी झोपड़ी में रहिए। शंकर के संग उसकी झोपड़ी में उसकी पत्नी माया और उसका पुत्र लाभ शंकर रहते थे। समस्त परिवार ने शीघ्र ही देवनारायण को अपने परिवार का सदस्य मान लिया। वो अब उन सभी के संग रहने लगा। क्योंकि देवनारायण को अपना नाम भी याद नहीं था, इसलिए शंकर उसे देवव्रत कहकर पुकारने लगा। समय इसी प्रकार व्यतीत हो रहा था। उधर अवंतिका के विवाह को चार महीने बीत चुके थे, किंतु राजकुमार अभय अभी भी राजा ने जो राजा वीर प्रताप ने उसे अपने राज्य का उत्तराधिकारी नहीं बनाया था, इसलिए वो इस बात से क्रोधित था। और एक दिन वो फिर राजा के कक्ष में पहुंचा और उनसे बोला, महाराज, मैं अब और प्रतीक्षा नहीं कर सकता। तो राजा ने कहा, मत करो, तो राजकुमार कहने लगा, ये आप क्या कहते हैं? तो राजा ने कहा, मैं वही कहना चाहता था जो आप सुनना चाहते हो। राजकुमार, लेकिन आप अपने वचन से, राजकुमार ने कहा, मुंह मोड़ रहे हैं। आपको अपनी पुत्री की तनिक भी चिंता नहीं है। उसके गर्भ में मेरी संतान पल रही है और आप मुझसे ऐसी बातें कर रहे हो महाराज। उसी राजा कहने लगा, इसी समय की तो मैं प्रतीक्षा कर रहा था। मैं राजकुमार कहने लगा, लेकिन मैं कुछ समझा नहीं महाराज। राजा कहने लगा, अब मेरे राज्य का उत्तराधिकारी आने वाला है, मुझे अब तुम्हारी कोई आवश्यकता नहीं। तो राजा के की बात सुनकर राजकुमार कहने लगा, गर्भ में पल रही संतान अगर पुत्री हुई तो? तो राजा कहने लगा, कोई बात नहीं। तो क्या अब मैं आपके राज्य का उत्तराधिकारी नहीं बनूंगा? राजकुमार कहने लगा। तो राजा कहने लगे, कदापि नहीं, मैं तो अब आपको क्षमा भी नहीं करूंगा। राजकुमार क्रोधित हो उठा, आपने मुझे झूठा आश्वासन देकर अपनी पुत्री से विवाह के लिए राजी किया था। और इतना कहकर राजकुमार अभय ने अपनी तलवार निकाल ली। राजकुमार के तलवार निकालते ही राजा ने अपने सैनिकों को आदेश दिया कि वो शीघ्रता से राजकुमार को बंदी बना ले। सैनिकों ने राजा के आदेश पर राजकुमार अभय को बंदी बना लिया और उसे बंदी गृह में डाल दिया। इस बात से अभय के क्रोध की सीमा का पार नहीं था। उसने मन में प्रण कर लिया था, मैं अपने अपमान का प्रतिशोध लेकर रहूंगा। वो बंदी गृह में यही विचार बना रहा था और इधर राजा ने अपनी पुत्री अवंतिका से यह कह दिया कि तुम्हारा पति अत्यधिक लालची प्रवृत्ति का है और उसने इस राज्य का उत्तराधिकारी बनने हेतु मेरी हत्या करने का प्रयास किया। मैंने उसका षड्यंत्र समझ लिया और वो हमारे राज्य से भाग निकला। यह सुनकर अवंतिका के हृदय को बहुत ही आघात लगा। उसने अपने पति अभय से भी घृणा हो गई उसे। अब संसार के किसी भी पुरुष पर उसे विश्वास नहीं रह गया था। उसे अपने गर्भ में पल रहे शिशु से तनिक भी प्रेम नहीं रह गया था। अवंतिका ने मन में सोचा, हाय रे मेरी किस्मत, ये मेरा कैसा जीवन है। जब भी मेरे जीवन में कोई आशा का दीपक जलता हुआ दिखाई देता है तो मेरा दुर्भाग्य आकर उस दीपक को बुझा देता है। न जाने मेरे जीवन में क्या लिखा है, न जाने मैंने ऐसे कौन से कर्म किए हैं जो मुझे उनका दंड भुगतना पड़ रहा है। ऐसे ही दुख में फिर से बेचारी अवंतिका के दिन व्यतीत होने लगे और एक रात्रि को राजकुमार अभय बंदी गृह से भाग निकला। वह सीधा अवंतिका के कक्ष में पहुंचा।
अवंतिका उस समय जाग रही थी और अपनी चिंता में मगन थी। अवंतिका राजकुमार अभय जो अवंतिका के पास जाकर बोला, अवंतिका मैं आ गया। अभय को अपने कक्ष में देखकर राजकुमारी अवंतिका बोली, तुम यहाँ क्या करने आए हो? मैं तुम्हें तो राजकुमार कहने लगा, मैं तुम्हें सब सच्चाई बताना चाहता हूँ। अवंतिका बोली, मुझे नहीं सुनना है। राजकुमार बोला, परंतु क्यों? तो राजकुमारी कहने लगी, क्योंकि तुम जैसे लोभी और विश्वासघाती व्यक्ति से मेरा कोई संबंध नहीं है। राजकुमार बोला, किंतु मैं तुम्हारा पति हूँ। तुमने, राजकुमारी कहने लगी, तुमने इस राज्य का उत्तराधिकारी बनने के लिए मेरे पिता का हत्या का प्रयास किया है। तब राजकुमार जो अवंतिका के सामने अपनी बात रखते हुए कहने लगा, यह सत्य नहीं है अवंतिका, बल्कि उन्होंने मेरा उपयोग करके तुम्हारे संग विश्वासघात किया। उन्होंने देवनारायण की हत्या करवाकर उसे नदी में फिंकवा दिया और तुमसे उसके विषय में असत्य कहा। उसके बाद उन्होंने मुझसे आग्रह किया कि मैं तुमसे विवाह करूं। जब मुझे ज्ञात हो गया कि तुम्हारे गर्भ में मेरी संतान है तो उन्होंने मुझे अपने मार्ग से हटाना चाहा, मेरे विषय में झूठी सूचना दी। यह सत्य है कि मैं इस समय राज्य का उत्तराधिकारी बनना चाहता था, किंतु मैं उनकी हत्या नहीं करना चाहता था। भूलवश मुझसे तलवार उठ गई तो उन्होंने मुझे हत्यारा समझ लिया। यह सुनकर राजकुमारी के पैरों तले जमीन खिसक गई और उसका मस्तिष्क मंद पड़ गया। उसे विश्वास नहीं हो रहा था कि उसके पिता उसके संग ऐसा भी कर सकते हैं। इसका मतलब है कि देवनारायण ने मुझसे विश्वासघात नहीं किया था, मेरे पिता ने उसकी हत्या करवा दी। अवंतिका यह सोच ही रही थी, तभी राजा उसके कक्ष में उपस्थित हुआ। उसने वहां राजकुमार अभय के हृदय में अपनी तलवार घोंप दी। अभय के हृदय से रक्त की धारा बह चली और क्षण भर में उसके प्राण पखेरु उड़ गए। यह देखकर अवंतिका चीखी, पिताश्री आपने यह क्या किया? वो तो मेरे पति थे। ऐसे विश्वासघाती स्वामी पति का तो नहीं होना ही अच्छा है। राजा ने राजकुमारी को समझाया। तब राजकुमारी चिल्लाकर बोली, पिताश्री विश्वासघाती वो नहीं आप हैं। तो राजा कहने लगा, तो तुम्हें सब मालूम हो गया? राजकुमारी कहने लगी, जी हाँ। और इतना कहकर राजकुमारी ने कक्ष में उपस्थित फलों की टोकरी में रखी कटार निकाल ली और अपने पिता के उदर में घोंप दी। तब तक घोंपती रही जब तक कि उसके प्राण न निकल गए। अवंतिका अपने पिता के इस कृत्य से अत्यधिक क्रोधित थी और उसने उसकी निर्दयता से अपने पिता की हत्या कर दी। पिता की मृत्यु के बाद अवंतिका स्वयं राज्य की उत्तराधिकारी बन गई। कुछ ही महीनों के बाद उसने एक पुत्र को जन्म दिया और उसका नाम उसने बसंत वीर रखा।
बसंतवीर अब बड़ा हो रहा, इसलिए अवंतिका ने उसे आगे की शिक्षा के लिए गुरुकुल में भेज दिया, जहां उसने शस्त्रों और शास्त्रों का ज्ञान ग्रहण किया। समय अपनी गति से बढ़ रहा था। उधर पुजारी जी ने भी अवंतिका की पुत्री को देव के चरणों में समर्पित कर उसे देवदासी बना दिया। वो बहुत अत्यधिक सुंदर थी, इसलिए उन्होंने उसका नाम मनोरमा रखा। बाल्यकाल से ही पुजारी जी ने मनोरमा को संगीत और नृत्य की शिक्षा दिलवाई। जब भी मनोरमा मंदिर में कोई भी नृत्य प्रस्तुत करती तो उसकी भाग भंगिमाएं देखकर लोग आश्चर्यचकित हो जाते, सोचते इतनी छोटी सी बालिका इस कला में इतनी पारंगत कैसे हो गई। सरस्वती माँ की कृपा है उस पर, उनका ही आशीर्वाद है जो इस बालिका को यह कला वरदान स्वरूप मिली। बालिका की प्रशंसा सुनकर पुजारी फूले नहीं समाते थे। उन्हें स्वयं और बालिका पर गर्व होता। उन्हें इस बात की भी प्रसन्नता होती, इस बालिका का पालन पोषण उन्होंने ही किया है। मंदिर की बूढ़ी मालिन, जिसे मनोरमा दादी अम्मा कहती थी, वो भी मनोरमा का पूरा ध्यान रखती। सत्य तो यह था, मनोरमा को जो माँ की ममता बूढ़ी मालिन सबरी में ही मिलती थी। सबरी के पास ही वह अपना कहने के लिए और कोई नहीं था, इसलिए मंदिर की बगिया की देखभाल और मनोरमा की देखभाल करके वह भी बेचारी अपना जीवन यापन कर रही थी। वहीं मंदिर के पीछे उसकी छोटी सी झोपड़ी थी जिसमें वो रहती थी। पुजारी अपने और अपनी बालिका को साथ लेकर उसका भोजन भी बना लिया करती। इस प्रकार उनका जो समय बीत रहा था। उधर नदी किनारे मछुआरों ने शंकर के घर में देव नारायण जो देवव्रत बनकर रह रहा था और शंकर की पत्नी माया और देवव्रत को जो भ्राता कहती थी। देवव्रत उसे अपनी बड़ी बहन समझता था। शंकर और माया का पुत्र लाभ शंकर तो देवव्रत से इतना प्रेम करता था कि वो एक क्षण के लिए भी अपने मामा देवव्रत के बिना नहीं रह पाता था। समय तो अपनी गति से चलता रहता है, इसलिए धीरे धीरे समय बीतता जा रहा था। मनोरमा अब सोलह बरस की हो चली थी, इसलिए अब पुजारी जी को मनोरमा को कहीं भी आने जाने से मना कर रखा था। उन्होंने इस पर प्रतिबंध लगाया था कि केवल मंदिर में ही वह रहेगी, क्योंकि वो एक देवदासी है और अब उसका पूरा ध्यान ईश्वर की भक्ति में लगा रहना चाहिए। वन और नौका विहार से उसका कोई संबंध नहीं है। भोग विलास, रेशमी वस्त्र और आभूषणों जैसी माया से उसे दूर रहना चाहिए। वह केवल श्वेत वस्त्र धारण कर सकती है और आभूषणों के नाम पर केवल पुष्पों के बने हुए आभूषण ही पहन सकती है। उसकी ना सखियां होंगी और ना ही वो किसी ऐसी वस्तु का उपयोग करेगी जिसका संबंध मोह माया से जुड़ा हो।
जब सबरी बालिका को ऐसे रूप में देखती तो उसका कलेजा मुंह को आता। उसे बालिका के प्रति पुजारी जी का ऐसा व्यवहार बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था। वह मन में सोचती, इतनी सुंदर बच्ची, इतना सलोना रूप, इसे तो किसी राजमहल की राजकुमारी होना चाहिए था और ये बेचारी कहाँ पड़ी है। परंतु जब कभी पुजारी जी कहीं और जाते तो सबरी मनोरमा का भेष बदलकर उसे घूमने के लिए भेज देती। मनोरमा ने चोरी चोरी अश्व की सवारी करना भी सीख लिया था। संग संग उसने बाणों से अपने लक्ष्य को बेधना भी सीख लिया था। सबरी की पहचान के एक व्यक्ति के पास एक घोड़ा था जो सबरी उसे मनोरमा के लिए मांग लेती थी। तब मनोरमा उस पर सवार होकर वन विहार को चली जाती थी। एक रोज ऐसे ही मनोरमा घोड़े पर सवार होकर वन में पहुंची तो वहाँ बहुत ही सुंदर और बहुत अत्यधिक बड़ा स्थान था जो अगल बगल के वृक्षों से घिरा हुआ था। वृक्षों पर तरह तरह के फल और फूल लगे हुए थे। सामने वाले पहाड़ पर एक झरना था जिसमें शीतल जल, जल की ध्वनि करता हुआ बह रहा था। झरने के ऊपर कुछ पक्षी कलरव कर रहे थे। वो अत्यधिक मनमोहक दृश्य था। कुछ छोटे छोटे मृग भी इधर उधर विचरण कर रहे थे। तभी मनोरमा पुरुष भेष में अपने धनुष और बाणों के साथ मैदान में उपस्थित हुई। वो सदैव वहाँ अभ्यास के लिए आती थी। उसकी वेशभूषा देखकर कोई भी यह नहीं कह सकता था कि वह पुरुष नहीं है। उसने अपने लंबे बालों को एक पगड़ी में छिपा रखा था। माथे पर टीका था। उसके मुख पर तेज चमक रहा था। वो कभी भी नीर अपराध जीवों जैसे पशु पक्षियों पर कभी भी अभ्यास के लिए प्रहार नहीं करती थी। लेकिन मैदान में घूम रहे मृग, जंगली सुअर और वन्य जीव उसे कभी हानि नहीं पहुंचाते थे। सारे पशु उससे प्रेम करते थे और पशु पक्षियों से भी वह बहुत प्रेम करती थी और सारा अभ्यास फलों और पुष्पों पर किया करती थी। तभी उसने फलों पर बाण से अपना लक्ष्य साधा। जैसे ही उसे कुछ ध्वनि सुनाई दी, वह उस दिशा की ओर भागी तो क्या देखती है, एक मृग मूर्छित अवस्था में गिरा पड़ा है और उसके घाव से रक्त बह रहा था। यह देखकर उसके हृदय को बहुत ही कष्ट हुआ। उसने उसे शीघ्रता से अपनी गोद में उठा लिया। उसके बाद उस स्थान पर अपनी दृष्टि डाली, परंतु वहां पर कोई दिखाई नहीं दिया। वह उस मृग को झरने के पास ले आई और तभी एक पुरुष ने उसे पुकारा, ठहरो, इसे कहाँ ले जा रहे हो? इसका वध तो मैंने किया है, इस पर मेरा अधिकार है। आप कौन हैं इसे यहाँ से ले जाने वाले? मनोरमा ने कोई उत्तर देना आवश्यक नहीं समझा। वह मृग को यूं ही अपने हाथों में लिए वहां से चुपचाप झरने की ओर बढ़ने लगी। उसने झरने के शीतल जल से मृग का घाव धोया और उसे मैदान में सूखी जगह और वृक्ष की छाया में लिटा दिया। उसके बाद कुछ पौधों की पत्तियां मसलकर उसके घाव पर लगा दी। वो युवक उसे एकटक देखे जा रहा था जिसने उस मृग को अवचेत किया था। मृग के घाव पर बांधने के लिए अब कोई वस्त्र चाहिए था, तो मनोरमा ने शीघ्र अपनी पगड़ी उतारी और जैसे ही मनोरमा ने अपनी पगड़ी उतारी तो उसके लंबे घने बाल खुल गए। उसका रूप और सौंदर्य उस युवक की देखकर उस युवक की आंखें खुली रह गईं। मनोरमा का रूप लावण्य देखकर तो वह बस मनोरमा पर मोहित हो गया। मनोरमा ने पगड़ी का कुछ हिस्सा फाड़कर उस मृग को बांध दिया और ले चली अपने संग। यह सब देखकर वो युवक मनोरमा का पीछा पीछे पीछे आने लगा और उससे बोला, अच्छा तो तुम एक युवती हो, मुझे लगा तुम कोई युवक हो। यह सुनकर मनोरमा ने कोई उत्तर नहीं दिया। उस युवक ने फिर से मनोरमा से पूछा, और इस मृग को कहाँ ले जा रही हो? यह तो मेरा है। तब वह लड़की कहने लगी, इस पर क्या तुम्हारा नाम लिखा है? नाम तो नहीं लिखा, उस युवक ने कहा, परंतु इसे मेरे बाण ने मूर्छित किया है, इसलिए मेरा है। तब वह मनोरमा कहने लगी, तुम्हें लज्जा नहीं आई किसी निर्दोष पर बाण चलाते हुए? वह नवयुवक बोला, क्यों, क्या हुआ? आखेट तो सभी करते हैं, इसमें बुरा क्या है यदि मैंने किया तो? मनोरमा कहने लगी, किसी निर्दोष को मारना घृणित है, अपने बल का प्रयोग किसी निरपराध पर करना अत्यधिक बुरा कार्य है। अपने क्षण भर के सुख के लिए किसी मूक जीव को मृत्यु देना बहुत बड़ा अपराध है, समझे तुम? मनोरमा ने क्रोध से अपनी आंखें बड़ी करते हुए कहा था। आप तो, वह नवयुवक कहने लगा, आप तो बहुत ही क्रोध क्रोधित हो रही हैं देवी, मैं तो केवल बाण चलाने का अभ्यास कर रहा था। तो वह कहने लगी, अभ्यास, वो भी किसी जीव पर? अगर अभ्यास ही करना है तो और भी वस्तुएं, वृक्ष हैं, पुष्प हैं, लताएं हैं, उन पर अपना लक्ष्य साधो। तब वह कहने लगा, ठीक है, लेकिन आप हैं बड़ी सुंदर। और तब वह कहने लगी मनोरमा, अपनी रेखा, अपनी सीमा रेखा मत पार करो, ये कैसी ओछी बातें कर रहे हो तुम। नवयुवक कहने लगा, जो सत्य है वही कह रहा हूँ। उसके पश्चात मनोरमा कुछ भी बोले वहां से चली गई। नवयुवक पीछे से पुकारता रहा कि देवी अपना नाम तो बता दीजिए, किंतु मनोरमा ने पीछे मुड़कर भी नहीं देखा और वहां से चली आई। सांझ हो चुकी थी, अंधेरा गहराने लगा था। झोपड़ी के भीतर शंकर की पत्नी अपने पुत्र की प्रतीक्षा कर रही थी। उसने शंकर से अपने पुत्र के विषय में पूछते हुए कहा, क्या तुमसे भी जो लाभ शंकर कुछ कहकर नहीं गया है कि कहाँ जा रहा है? तब शंकर ने कहा, मुझसे तो कुछ भी नहीं बताकर गया, इतनी क्यों विचलित हुई जा रही हो पगली, अभी आ जाएगा, जाओ बाहर जाकर उसके मामा देवव्रत से क्यों नहीं पूछती, उसका लाडला भांजा कहाँ गया है? शंकर ने कहा। तो माया कहने लगी, हाँ उसे देवव्रत भ्राता ने ही बिगाड़ रखा है, मैं उन्हीं से जाकर पूछती हूँ। और माया झोपड़ी से बाहर आई तो उसने देखा देवव्रत उदास सा एक वृक्ष के तले बैठा कुछ सोच रहा था। माया ने उसे पहले भी कई बार यूं उदास बैठे देखा था। वो देवव्रत से कई बार पूछ भी चुकी थी कि उदासी का कारण क्या है, किंतु देवव्रत कहता उसे स्वयं नहीं मालूम कि वो क्यों उदास है। माया देवव्रत के समीप जाकर बोली, क्या हुआ भ्राता, आप क्या सोच रहे हैं? तब देवव्रत कहने लगा, कुछ नहीं माया बहन, यूं ही बैठा था, कोई कार्य नहीं था करने को, और ऊपर से लाभ शंकर भी न जाने कहाँ चला गया, उसी की प्रतीक्षा कर रहा हूँ कब से। देवव्रत ने कहा तो माया कहने लगी, अच्छा तो आपको भी बताकर नहीं गया देव लाभ शंकर कहाँ गया है? तो वह कहने लगा, नहीं माया बहन, मुझसे कुछ कहकर भी नहीं गया। अच्छा। तब माया कहने लगी, मैं क्या करूं उस लड़के का, इतना जो लापरवाह हो गया है, उसे किसी की चिंता नहीं। तनिक ये सोच लेता कि घर में बूढ़ी माँ उसकी प्रतीक्षा कर रही होगी, लेकिन नहीं, सोच लेता तो महान नहीं बन जाता। लौटने दो आज वापस उसे, ऐसा डांटूंगी कि जीवन भर याद रखेगा। माया क्रोधित हो रही थी। तब देवसंक देवव्रत कहने लगा, माया बहन आप इतनी क्रोधित ना हो, लौट आएगा। माया कहने लगी, कैसे क्रोधित ना हूं भ्राता, वो मेरी संतान है, उसका बुरा भला सोचने का अधिकार तो है ना मुझे। बड़े जतन से पाल पोस कर बड़ा किया है उसे, ये सब तो आपने भी देखा है, तो मैं कैसे उसके प्रति इतनी असहज हो सकती हूँ। माया कह रही थी तो देवव्रत कहने लगा, आप व्यर्थ की चिंता कर रही हो माया बहन, कुछ देर में आ जाएगा। तब माया कहने लगी, आप कहते हैं तो ठीक है, किंतु उसे कहीं जाना था तो बताकर तो जाता। तभी दूर से देवव्रत को लाभ शंकर आता हुआ दिखाई दिया तो वह माया से बोला, बहन जी लीजिए, आ गया आपका प्रिय पुत्र, अब जो भी पूछना है आप उसी से पूछ लीजिए। लाभ शंकर को देखते ही माया प्रसन्न हो गई, किंतु दूसरे ही क्षण वह क्रोधित भी हो गई। जब लाभ शंकर उसके समीप आया तो वह उससे बोली, कहाँ गया गया था रे तू? मैं कब से तेरी राह देख रही हूँ, तुझे मालूम भी है कि मैं कितनी चिंतित थी। तो वह कहने लगा, माँ आज मैं अत्यधिक बड़ी विपत्ति में फंस गया था। तब उसकी माँ कहने लगी, मेरे लाल तुझे कुछ हुआ तो नहीं, कौन सी विपत्ति थी वो? तब वह कह, लाभ शंकर कहने लगा, माँ उसने अपना नाम नहीं बताया। तब माया कहने लगी, विपत्ति का भी नाम होता है, ये क्या कह रहा है तू? तो वह कहने लगा, हाँ माँ, विपत्ति इतनी सुंदर थी कि मैं उसे देखता ही रह गया। लाभ शंकर कह रहा था तो माया कहने लगी, ये पहेलियां क्यों बुझा रहा है, ठीक से बता क्या बात है।
तब लाभ शंकर कहने लगा, माँ, वो एक युवती थी जो बहुत ही सुंदर थी, किंतु वो मुझे कुछ घमंडी सी लगी। क्या पता उसे अपने रूप पर इतना गर्व हो। वो किसी से बातचीत करना पसंद नहीं करती थी। लाभ शंकर अपनी माँ को बता रहा था तो उसे अपने रूप पर बहुत गर्व हो रहा था। यह मेरा पुत्र भी क्या किसी से कम है, उसकी माँ कह सोच रही थी। मेरा पुत्र भी तो किसी राजकुमारी की भांति सुंदर है। माया उससे कहने लगी, अरे पुत्र, मेरा पुत्र भी तो राजकुमार की तरह सुंदर है। तब देवव्रत बोला, बहन, पहले उसकी बात का आशय तो समझो कि वो क्या कहना चाहता है। तब माया कहने लगी, भ्राता, आप ही कहें कि ये क्या कहना चाहता है। तब और इसके कहने का क्या मतलब है? उसे उस अपरिचित युवती से प्रेम हो गया है क्या? अब हमारा लाभशंकर बड़ा हो गया है, देवव्रत कहने लगा। यह सुनकर माया हंस पड़ी और कहने लगी, अच्छा मैं अब समझी, बेचारा इतनी देर से वही कहने का प्रयास कर रहा है। देवव्रत कहने लगा। तो वह कहने लगा, लाभशंकर, हाँ माँ, वो इतनी सुंदर थी कि आप उसका अनुमान भी नहीं लगा सकती, वो किसी राजकुमारी की तरह लग रही थी। लाभशंकर ने बताया, चल रहने दे। और माया कहने लगी, अपने राजकुमार को उसके विषय में वार्तालाप करने के लिए पूरी रात पड़ी है, मैं भोजन बनाने जा रही हूँ और जल्दी से शीघ्रता से भोजन हेतु घर आ जाए। इतना कहकर माया घर के अंदर चली गई। तब लाभ शंकर देवव्रत से बोला, देख रहे हैं ना मामा जी आप, माँ को मेरी चिंता ही नहीं है, वह केवल मेरी चिंता करने का अभिनय करती हैं। देवव्रत बोला, ऐसा नहीं है पुत्र। तो लाभ शंकर कहने लगा, तो उन्होंने उस युवती की बातों में कोई रुचि क्यों नहीं दिखा? तब देवव्रत बोला, लाभ शंकर, तुझे तुम्हारे वार्तालाप में अत्यधिक रुचि है तो उस युवती के विषय में मैं जानने के लिए उत्सुक हूँ, और तुम्हारी माँ नहीं सुनती तो ना सुने, मैं तो हूँ ना तुम्हारी बातें सुनने के लिए। चलिए तो सबसे आपसे जब सब कहूँगा। भोजन के बाद लाभ शंकर कहने लगा, किनारे यहीं नदी के किनारे बैठकर बात करेंगे मामा भांजे। ऐसे ही भोजन के बाद लाभशंकर और देवव्रत के मध्य अत्यधिक समय का वार्तालाप हुआ। लाभशंकर ने अपने हृदय की सारी बातें देवव्रत से कह दी। अर्धरात्रि व्यतीत हो चुकी थी। देवव्रत ने लाभशंकर से कहा, पुत्र, अब तुम्हारे विश्राम का करने का समय हो चुका है। किंतु लाभशंकर बोला, आप भी तो विश्राम कीजिए। तब देवव्रत बोला, मुझे अपने अभी अपना कार्य समाप्त करने जाना है। कौन सा कार्य मामा? लाभशंकर पूछने लगा। तो देवव्रत कहने लगा, वही कार्य जो मैं रात्रि को जागकर पूर्ण किया करता हूँ, वही मूर्तियां बनाने का कार्य है, जिन मूर्तियों को आपने उस पास वाली कंदरा में छुपा कर रखा है। लाभशंकर कहने लगा, हाँ। देवव्रत कहने लगा, ना जाने क्यों मन और मस्तिष्क से विवश होकर मैं वो मूर्तियां गढ़ने लगता हूँ। वे मूर्तियां केवल एक ही युवती की हैं, न जाने कौन है वो।
वो स्त्री मेरे मन मस्तिष्क में इस प्रकार बसी है, मैं केवल उसी को गढ़ पाता हूँ। ना जाने कौन है, मैं कब से उसे खोज रहा हूँ। देवव्रत जो लाभ शंकर से कहने लगा, हो सकता है लाभ शंकर बोला, वो आपकी प्रेमिका रही हो पिछले जन्म में। और दोनों हा जो हंसने लगते हैं और देवव्रत कहता, तुम भी मजाक कर रहे हो, मुझसे जीवन ने तो मुझसे बहुत बड़ा मजाक कर बैठा है, तभी तो मुझे पिछला सब कुछ याद नहीं है, सब कुछ भूल गया हूँ। देवव्रत कहने लगा, तो क्या मैं आपकी उन मूर्तियों को देख सकता हूँ? लाभ शंकर कहने लगा। तो देवव्रत बोला, आज नहीं, कभी फिर देख लेना। तो लाभ शंकर कहने लगा, ठीक है, आप कहते हैं तो मैं चला विश्राम करने, यदि आपका कार्य पूर्ण हो जाए तो आप भी विश्राम करने आ जाइएगा, नहीं तो माँ ने देख लिया कि मामा भांजे दोनों ही लुप्त हैं तो ईश्वर ही हमें उनके क्रोध से नहीं बचा सकेगा। लाभ शंकर हंसते हुए कहने लगा। तो देवव्रत बोला, हाँ मुझे मालूम है, तुम चलो, मैं कुछ समय के बाद आता हूँ। ठीक है, लाभ शंकर ने कहा, किंतु आ जाइएगा, सुबह तक प्रतीक्षा मत करवाइएगा। और इतना कहकर लाभ शंकर वहां से चला गया और अपने बिछौने पर विश्राम करने को लेट हेतु लेटकर उस सुंदर युवती के विषय में सोचने लगा। सच में वो बहुत अधिक सुंदर थी। उसने ऐसी सुंदरी आज तक अपने जीवन में नहीं देखी थी। सुंदरी के विचारों में खो हुए खोए हुए लाभ शंकर को कब नींद ने घेर लिया उसे खुद ही मालूम नहीं चला। प्रातः जब उसकी नींद टूटी तो उसने आंखें खोली तो उसके सामने उसकी माँ माया क्रोधित अवस्था में खड़ी थी। माया को देखते ही संग लाभ शंकर बिछौने से झट से उठ गया और बोला, माँ क्या हुआ माँ, आप इतनी क्रोध में क्यों लग रही हैं? तो माया ने कहा, प्रिय पुत्र, तुम्हारे मामा जी कहाँ हैं? मुझे लगता है वे रात्रि में वापस नहीं लौटे, इसलिए मैं क्रोध में हूँ। कल भांजा लुप्त था और आज मामा लुप्त है। यह सब तुम दोनों के बीच में क्या चल रहा है, तनिक मुझे बताने की कृपया करोगे? माया क्रोध में बोल रही थी। क्या कहती हो माँ? लाभ शंकर बोला, रात में मामा नहीं लौटे, किंतु उन्होंने तो मुझसे कहा था कि वो शीघ्र ही लौट कर आएंगे। लाभ शंकर कहने लगा, अभी बिछौने से उठो और उन्हें खोज कर लाओ। माया कहने लगी। और अपनी माँ माया के आदेश पर लाभ शंकर अपने मामा देवव्रत को खोजने उसी कंदरा में जा पहुंचा जहां देवव्रत अपनी कल्पनाओं को मूर्ति के रूप में ढालता था। लाभ शंकर ने देखा कि देवव्रत अभी कंदरा के भीतर धरती पर सोया हुआ है। केवल मूर्तियां ही मूर्तियां रखी थी चारों तरफ, जो केवल एक स्त्री की थी, किंतु सभी के मुख को देवव्रत ने ढक रखा था, केवल धड़ ही खुला था। शंकर लाभ शंकर की उत्सुकता हुई कि वह उन मूर्तियों को मुंह खोलकर देखे कि ये कौन है, किंतु जैसे ही लाभ शंकर ने उन मूर्तियों का मुख देखना चाहा तो देवव्रत जाग उठा और बोला, क्या हुआ लाभ शंकर, तुम अब तक घर नहीं गए? देवव्रत की बात सुनकर लाभशंकर बोला, ओहो, मैं घर नहीं गया। मामा जी, आप रात्रि भर घर नहीं पहुँचे। माँ आपकी प्रतीक्षा में है और आपको, मुझे आपको खोजने के लिए भेजा है। यदि आप घर नहीं पहुँचे तो मैं कुछ नहीं कर सकता। माँ चंडी का रूप धारण करके आपकी प्रतीक्षा में बैठी है। देवव्रत बोला, ओ माया बहन अत्यधिक क्रोधित है। तो लाभशंकर कहने लगा, हाँ आप पहुंचिए, फिर देखिएगा आपके संग मुझ पर भी गरजेंगी, परंतु घर तो चलना ही होगा ना। देवव्रत कहने लगा। तो लाभशंकर बोला, तो चलिए, इतना विचार क्यों कर रहे हो? देवव्रत बोला, बस तुम्हारी माँ के क्रोध से भय लगता है। लाभशंकर कहने लगा, कोई बात नहीं, चलिए दोनों मिलकर उनका क्रोध भी सह लेंगे। और दोनों जब घर पहुंचे तो माया ने दोनों से अत्यधिक क्रोध जताया और बोली, जाओ दोनों स्नान करके भोजन करो और वन से कुछ लकड़ियां लेकर आओ। मैं कब तक ईंधन लाती रहूंगी? तुम लोगों के पास कोई कार्य नहीं होता, इसलिए घर से गायब रहते हो। और लाभशंकर बोला, जी माँ, हम ये कार्य कर देंगे। और उसके बाद दोनों ने स्नान करके भोजन किया और चल पड़े वन की ओर ईंधन लाने। शंकर और जो देवव्रत से कहने लगा लाभशंकर, मामा जी हम उसी स्थान पर चलते हैं जहाँ कल मैंने उस युवती को देखा था। देवव्रत कहने लगा, ऐसा आवश्यक तो नहीं भांजे कि आज भी वो वहां आए। तो लाभशंकर कहने लगा, आएगी, अवश्य आएगी, मेरा हृदय कहता है। तो देवव्रत कहने लगा, चलो तनिक मैं भी तो देखूं जिस अप्सरा की बात तुम कर रहे हो वो कैसी दिखती है। और लाभशंकर कहने लगा, आप उसे देखोगे तो आपकी आंखें चौंधिया जाएंगी। ठीक है। तो देवव्रत कहने लगा, उसी दिशा की ओर चलते हैं। और दोनों चल पड़े उसी स्थान की ओर। और रास्ते में देवव्रत बोला, मैं तो बहुत थक गया हूँ, मैं इसी वृक्ष के तले बैठ जाता हूँ और तुम ही जाओ अपनी अप्सरा को देखने, मेरे तो बस की बात नहीं है। तो लाभशंकर कहने लगा, ठीक है मामा जी, आप यहीं विश्राम करें, यदि वो मुझे मिली तो मैं उसे आपके पास लेकर आऊंगा। इतना कहकर लाभशंकर वहां से चला गया। देवव्रत वृक्ष के तले विश्राम कर रहा था, तभी एकाएक ऊपर फलों की वर्षा उसके ऊपर होने लगी। उसी वृक्ष के फल निरंतर उस पर गिरे जा रहे थे। कुछ ही देर में जब फलों की वर्षा रुकी तो उसने देखा एक नवयुवती धनुष कांधे पर डाले उसकी ओर बढ़ती चली आ रही थी। उसके संग बहुत से वन्य जीव हैं। ऐसा दृश्य देखकर देवव्रत भयभीत सा हो गया। उसे लगा कि कहीं वो युवती उसके प्राण हरने वाली है क्या। किंतु जब वो युवती देवव्रत के समीप आई और उससे बोली, क्षमा करें काका, मेरे कारण आपको कष्ट हुआ, मुझे मालूम नहीं था क्या आप इस वृक्ष के तले विश्राम कर रहे हैं। देवव्रत बोला, कोई बात नहीं पुत्री, मुझे कोई कष्ट नहीं हुआ। और वह युवती कहने लगी, आप यहाँ किसी कारणवश आए हैं?
तो देवव्रत कहने लगा, हाँ, मैं और मेरा भांजा लकड़ियां लेने आए थे, परंतु मैं थक गया और उसके संग ना जा सका। देवव्रत ने उसे बताया। तो वह लड़की कहने लगी, कोई बात नहीं काका, आप विश्राम कीजिए, मैंने ये फल इन जीवों के लिए तोड़े थे, अपने बानों द्वारा बेचारे सभी भूखे थे, उस युवती ने कहा। तो देवव्रत ने पूछा, ये तो उपकार वाली बात है, तुम तो बहुत दयालु हो, किंतु तुम्हारा नाम क्या है पुत्री? तब वह कहने लगी, मेरा नाम मनोरमा है। तब देवव्रत ने कहा, पुत्री तुम अत्यधिक सुशील और गुणवान हो, मुझे तुमसे मिलकर बहुत खुशी हुई। तब वह मनोरमा बोली, मुझे भी प्रसन्नता हुई आपसे मिलकर। और ऐसे ही दोनों के बीच वार्तालाप चल रहा था। तभी वहां लाभ शंकर आ पहुंचा और वहां अपने सपनों की राजकुमारी को देखकर प्रसन्न हो उठा। मनोरमा ने भी जैसे ही लाभ शंकर को देखा तो बोल पड़ी, तुम वही हो ना जिसने कल उस मृग को मूर्छित कर दिया था? जी, वो तो भूलवश हुआ था। लाभ शंकर कहने लगा, मुझसे मैं तो केवल लक्ष्य साध कर ये ज्ञात करना चाहता था कि मैं इस योग्य हूँ या नहीं नहीं। मनोरमा बोली, मुझे तुम पर विश्वास नहीं है। पुत्री, देवव्रत बोला, मनोरमा तुम्हें इसे जानने में कोई भूल हुई है? अच्छा, तो आपका नाम मनोरमा है? लाभ शंकर बोला। नहीं, मनोरमा बोली, रक्त पीने वाली पिशाचनी नाम है मेरा। तब देवव्रत बोला, पुत्री इस पर इतना क्रोध मत करो। तब मनोरमा कहने लगी, परंतु काकाश्री आप इसे नहीं जानते, यह अत्यधिक निर्दयी व्यक्ति है, इसने कल मृग को मूर्छित किया था। मनोरमा बता रही थी। तो देवव्रत बोला, पुत्री मैं इसे बाल्यकाल से जानता हूँ, यह मेरा भांजा लाभ शंकर है, भूल से इसने ऐसा किया होगा। देवव्रत ने कहने लगे तो मनोरमा कहने लगी, आप ऐसा कहते हैं तो मैं आप पर विश्वास कर लेती हूँ, अब तो आप समझ गई होंगी कि मैं निर्दोष हूँ। लाभ शंकर भी झट से बोला। तो मनोरमा कहने लगी, ठीक है, परंतु अब मुझे जाना होगा, अत्यधिक समय हो गया है और रात्रि होने वाली है, रात्रि को मेरा शिव मंदिर में नृत्य है। मनोरमा बोली, नृत्य? लाभ शंकर ने पूछा, तो क्या आप नर्तकी हैं? नहीं, मनोरमा कहने लगी, मैं एक देवदासी हूँ और केवल मंदिरों में ही देवी देवताओं के समक्ष ही अपना नृत्य प्रस्तुत करती हूँ। तो लाभ शंकर बोला, यह तो अत्यधिक अद्भुत है। तो देवव्रत कहने लगा, पुत्री तुम किस राज्य से संबंध रखती हो? तब वह मनोरमा ने कहा, क्षमा कीजिए काकाश्री, मुझे अपने विषय में अधिक जानकारी देने की अनुमति नहीं है। मैं केवल देवदासी हूँ और अपना समस्त जीवन देवी देवताओं को अर्पित कर चुकी हूँ। मेरा सांसारिक जीवन से अब कोई नाता नहीं है। मुझे कहीं बाहर जाने की अनुमति भी नहीं है। वो तो मैं वन विहार हेतु अपनी इच्छा से आती हूँ। कहीं मेरे पिता को यह सब ज्ञात हो गया कि मैं यहाँ आती हूँ तो वो मुझ पर कड़ी दृष्टि रखना आरंभ कर देंगे।
मनोरमा ने बताया। तो चंद्र देवव्रत कहने लगा, ओ ये बात है, तो तुम्हें शीघ्र ही यहाँ से प्रस्थान करना चाहिए पुत्री। और मनोरमा इतना कहने लगी, तो जी तो अब मुझे आज्ञा दीजिए। और इतना कहकर मनोरमा वहां से जा चली गई। मनोरमा के जाति लाभ शंकर ने देवव्रत से कहा, चलिए ना मामा, हम दोनों भी मनोरमा के पीछे पीछे चलते हैं, हमें भी तो मालूम हो जाएगा वो किस राज्य से संबंध रखती है। तब देवव्रत बोला, नहीं लाभ शंकर, आज मनोरमा नहीं चाहती कि हमें भी उसके राज्य के विषय में कुछ मालूम करने का प्रयास नहीं करना चाहिए। तो लाभ शंकर बोला, ओ आप भी मेरी मनोदशा नहीं समझ रहे मामा जी। तो देवव्रत बोला, मैं सब समझता हूँ, किंतु उसके हृदय में केवल प्रभु ही विराजमान है, वो तुम्हें अपने हृदय में स्थान नहीं दे सकती। देवशंकर तो देवशंकर लाभशंकर बोला, ठीक है तो आप घर जाइए, मैं उसके पीछे जा रहा हूँ। देवव्रत बोला, ऐसी भूल मत करो लाभशंकर, ऐसा करके तुम्हें केवल अपमान ही मिलेगा। तो आप कुछ भी कहिए, मैं तो जा रहा हूँ। इतना कहकर लाभ शंकर मनोरमा के पीछे पीछे चल पड़ा। लाभ शंकर के पास उसका घोड़ा तो नहीं था जो वह सरलता से मनोरमा के पीछे पीछे चला जाता, इसलिए उसने मनोरमा के घोड़े के पद चिन्हों को देखना प्रारंभ किया और उन्हीं घोड़ों के पैरों के निशानों के सहारे वो मनोरमा के राज्य तक पहुंच गया। और इधर देवव्रत ने मन में सोचा, लाभ शंकर व्यर्थ ही मनोरमा के पीछे गया है, वो उसका प्रेम कभी भी स्वीकारेगी नहीं, क्योंकि वो एक देवदासी है। अब लाभ शंकर का हृदय टूटेगा तो मुझसे भी असहनीय होगा। देवव्रत इसी सोच विचार के बीच कुछ लकड़ियां लेकर घर पहुंचा और उसे अकेला आया देखकर माया ने पूछा, भ्राता लाभ शंकर कहाँ है? तो बहन को वह किसी कार्यवश वन में ही रुक गया, देवव्रत ने कह दिया। और माया बोली, आपके कहने का मतलब है रात्रि को वन्य जीवों के बीच रहेगा? तो देवव्रत कहने लगा, ना बहन, वहाँ वन में किसी बूढ़ी माँ की झोपड़ी थी, बूढ़ी माँ का स्वास्थ्य अच्छा ना था और वह उसकी देखभाल के लिए वहीं ठहर गया और मुझे ये संदेश देने को यहाँ भेज दिया। देवव्रत ने जो माया से झूठ बोल दिया। अच्छा, माया कहने लगी, मेरा पुत्र कितना दयालु है, अपनी चिंता नहीं रहती, उसे केवल दूसरों के विषय में सोचता रहता है। देवव्रत बोला, ठीक कहा आपने। और उधर लाभ शंकर मनोरमा के राज्य तक पहुंच ही गया। वहां पहुंचकर उसने राज्य के लोगों से मालूम किया कि वो मंदिर कहाँ है जहाँ देवदासी निवास करती है। लोगों ने मंदिर के विषय में लाभ शंकर को बता दिया। गांव के लोगों ने यह भी बताया, आज रात्रि देवदासी का नृत्य है। यह तो लाभ शंकर को मालूम था, क्योंकि मनोरमा यही कारण बताकर तो वन से वापस आई थी। लाभ शंकर अत्यधिक ललायित था मनोरमा का नृत्य देखने के लिए। वो यथास्थान पर पहुंच गया और नृत्य प्रारंभ होने की प्रतीक्षा करने लगा।
उसने देखा जिस स्थान पर नृत्य होने वाला था, उस स्थान पर विभिन्न प्रकार के पुष्पों से सजावट की गई थी। स्थान स्थान पर स्तंभों को अग्निशालाओं अग्निशालाओं को लगाया गया था, जिससे कि प्रकाश उचित प्रकार में फैलता रहे। जिस शिव की प्रतिमा के समक्ष मनोरमा को नृत्य करने वाली थी, उस शिव की प्रतिमा को भी अच्छे से सजाया गया था। अत्यधिक लोग वहां पर उपस्थित थे। सब पर वहां पर कुछ समय के पश्चात ही मनोरमा वहां उपस्थित हुई। उसने केवल श्वेत वस्त्र धारण किए थे। पुष्पों के आभूषण उसकी सुंदरता को और बढ़ा रहे थे। इतनी सौम्यता देखकर लाभ शंकर अपना हृदय थाम कर रह गया। मनोरमा का नृत्य प्रारंभ हुआ था। मनोरमा की भाग भंगिमाओं ने सभी को अपनी ओर आकर्षित कर लिया। वो शिव भक्ति में मगन होकर नृत्य कर रही थी। उसका नृत्य ऐसा हो रहा था कि साक्षात नटराज सबके समक्ष नृत्य प्रस्तुत कर रहे हों। उसके शरीर में दामनी सी फुर्ती थी। नृत्य करते करते वो बेसुध हो जाती थी। उसके केस खुलकर बिखर गए थे। उसके शरीर का अंग अंग थिरक रहा था। आंखों में ज्वाला थी और ललाट पर समस्त संसार का भार। उसकी एक मुद्रा इस बात का प्रमाण थी कि वो भक्ति में होकर इस संसार से परे हो चुकी थी। कोई स्त्री या नर्तकी नहीं, केवल देवदासी। उसका जन्म केवल देवों की सेवा के लिए हुआ है। नृत्य समाप्त हो चुका था, लेकिन नृत्य इतना अच्छा था, लोगों को ये लगा कि इतनी शीघ्र ही समाप्त हो गया। लाभ शंकर ने तो अपनी पलकें ही नहीं झपकाई और उसका मुख खुला का खुला रह गया। नृत्य के पश्चात भोग वितरित हुआ। लाभ शंकर भी इसी का लाभ उठाकर जो पंक्ति में सम्मिलित हो गया। उसने भरपेट भोग ग्रहण किया और मंदिर के पास एक वृक्ष के वृक्ष के तले जाकर लेट गया। रात्रि का दूसरा पैर बीता ही था कि लाभ शंकर के मन में मनोरमा से मिलने की इच्छा प्रकट हुई, किंतु वो किस प्रकार मनोरमा तक पहुंचे यही विचार करने लगा। पहले उसने सोचा कि ये देखना आवश्यक है मनोरमा का कक्ष कौन सा है। वो मंदिर के समीप बने उसके जो देवालय में पहुंचा और हर एक कक्ष का जो खिड़की से उसको झांक कर देखा कि कदाचित उसमें मनोरमा अपने बिछौने पर विश्राम करती हुई दिख जाए, और उसका यह अनुमान जो सच ही हो गया। एक कक्ष में जो दीपक के प्रकाश में मनोरमा उसे दिख गई। धीरे से उसने मनोरमा का नाम पुकारा, मनोरमा सो रही हैं क्या आप? एकाएक मनोरमा की आंखें खुली और सोचा कि उसे इस समय पुकारने वाला स्वर कहाँ से आया। वो उठकर वहां यहाँ वहां देखने लगी। तभी लाभ शंकर बोला, अपने कक्ष की खिड़की की ओर आइए, देखिए। मनोरमा ने अपनी दृष्टि खिड़की पर डाली तो वहां पर लाभ शंकर को देखकर बोली, तुम यहाँ कैसे पहुंचे? बस तुमसे मिलने की इच्छा हुई तो चला आया, लाभ शंकर बोला। तो मनोरमा कहने लगी, कहीं तुम्हारा मस्तिष्क असंतुलित तो नहीं हो गया है? मनोरमा बोली। तो लाभ शंकर कहने लगा, हाँ, आपके रूप ने मेरे मन मस्तिष्क को असंतुलित कर दिया है, मुझे आपसे प्रेम हो गया है मनोरमा। लाभ शंकर की ऐसी बातें सुनकर मनोरमा कहने लगी, मैं एक देवदासी हूँ, तुम्हारे मन में मेरे प्रति ऐसा विचार भी कैसे आया? तो लाभ शंकर कहने लगा, प्रेम का विचार तो किसी के भी मन में आ सकता है, वैसे भी मेरे मन में आ गया। तो मनोरमा कहने लगी, किंतु मैं ऐसा विचार अपने मन में कभी नहीं लाऊंगी। लाभ शंकर कहने लगा, मुझे इससे कोई अंतर नहीं पड़ता मनोरमा, आप मुझसे प्रेम करें या ना करें, आपसे प्रेम मैं करता हूँ और यही मेरे लिए पर्याप्त है। मनोरमा कहने लगी, हट मत करो, अपना जीवन यूं व्यर्थ मत करो, और अब तो व्यर्थ ही हो जाएगा मेरा जीवन। यदि लाभ शंकर कहने लगा, आपने मेरा प्रेम तो स्वीकार नहीं किया, यह अच्छा नहीं है, नहीं तो यूं ही सदैव मैं आपकी प्रतीक्षा करता रहूंगा, कभी तो आपको मेरा प्रेम स्वीकार करोगी। लाभ शंकर कहने लगा। तो मनोरमा बोली, ये कैसी बातें कर रहे हो तुम? मैं ऐसा कार्य कदापि नहीं करूंगी, मैं विवश हूँ, मुझे समझने का प्रयास करो। लाभ शंकर कहने लगा, समझने का प्रयास आप कीजिए, मैं विवश हूँ अपने हृदय के आगे। मनोरमा लाभ शंकर से कहने लगी, तुम्हें मुझसे भी सुंदर कन्या मिल जाएगी जो तुम्हें और तुम्हारे मन को समझने का प्रयास करेगी। लाभ शंकर कहने लगा, मुझे समझने का प्रयास तो आप भी कर सकती हैं। मनोरमा जो कहने लगी, ऐसा कभी नहीं हो सकता, मैं अपना संपूर्ण जीवन ईश्वर के चरणों में समर्पित कर चुकी हूँ। तो लाभ शंकर कहने लगा, ईश्वर की भक्ति और किसी के प्रेम, किसी से प्रेम दोनों में कोई अंतर नहीं है। प्रेम से ही तो भक्ति संभव है और भक्ति से ही प्रेम होता है, दोनों को अलग करना संभव नहीं है। तो मनोरमा कहने लगी, मुझे तुमसे ऐसी व्यर्थ बातें नहीं करनी है। तो लाभ शंकर कहने लगा, किंतु अभी मेरा वार्तालाप पूरा नहीं हुआ है, मुझे तुम्हारी इन बातों में कोई रुचि नहीं है, मनोरमा ने कहा, और तुम जा सकते हो। इतना कहकर मनोरमा ने अपनी खिड़की बंद कर दी और लाभ शंकर को लगा कि वह अपने बिछौने पर विश्राम करने लगी। इधर लाभ शंकर उदास होकर मनोरमा के कक्ष के जो लौट आया और उसी वृक्ष के तले आकर विश्राम करने लगा। कुछ क्षणों तक उसके मन में विचारों का आवागमन चलता रहा, फिर उसे नींद ने घेर लिया। रात्रि का तीसरा पहर बीत चुका था। मनोरमा का मन भी खिन्न था। उसने जैसा व्यवहार शंकर के संग किया था, उस बात के लिए उसका हृदय भी ये करके प्रसन्न नहीं था। उसने कुछ क्षणों तक कुछ सोचा और अंत में उसने जो शरीर को एक उष्ण वस्त्र से ढककर अपने पूरे शरीर को हाथ में एक दीपक लेकर अपने कक्ष से बाहर आई। वह दीपक के प्रकाश में लाभ शंकर को खोजने लगी। अत्यधिक खोजने के बाद उसे लाभ शंकर दिखा, जो एक वृक्ष के तले शीत से सुकड़ा हुआ लेटा था। उसे इस स्थिति में देखकर मनोरमा को उस पर दया आ गई। उसने अपने ऊपर डाला हुआ जो दुसाला था वह लाभ शंकर के शरीर पर डाल दिया और स्वयं वहां से फिर से अपने कक्ष की ओर आ गई। कुछ समय अपने बिछौने पर लेटकर कुछ सोचती रही और अंत में उसे भी नींद ने घेर लिया। प्रातः काल हो चुकी थी। सूर्य की हल्की हल्की लालिमा धीरे धीरे चारों ओर जो पसरने लगी थी। एकाएक मनोरमा ने अपना कलश लेकर झरने की ओर निकली, क्योंकि अब सुबह हो चुकी थी। उसके सुंदर केस खुले हुए थे। अपने कंधों पर उसने कुछ वस्त्र रखे थे, क्योंकि वह स्नान करने जा रही थी। लाभ शंकर विचार मगन सा मंदिर के सामने चिंतित अवस्था में विचरण कर रहा था। उसने मनोरमा को देखा और देखता ही रह गया। उसके खुले केस, पतली कमर, सुडोल बाहें और उसका श्वेत रंग, जो ऐसा रूप तो उसने कभी नहीं देखा था। मनोरमा झरने के समीप पहुंची। उसने अपने कंधे से वस्त्र हटाए और टीले पर रख दिए। झरने के आसपास का दृश्य बहुत ही मनमोहक था। झरझर की ध्वनि करता हुआ झरने का जल सूर्य के प्रकाश में और भी सुंदर चमक रहा था। सुंदर रंग बिरंगी तितलियां मंडरा रही थी और मनोरमा जो उसमें स्नान करने लगी। मनोरमा झरने में स्नान करने लगी। उसकी गीली काया जल में पड़ने से बहुत सुंदर दिख रही थी। मनोरमा का स्नान पूर्ण हो गया तो उसने कलश में स्वच्छ जल भरा और झरने से बाहर आ गई। भरे हुए कलश को भूमि पर रखकर जैसे उसने अपने सूखे वस्त्र उठाए, उसी समय लाभ शंकर एकाएक मनोरमा के सामने आकर बोला, कल रात आपने अपना दुसाला क्यों उठाया मुझे? तो मनोरमा बोली, इंसानियत के नाते यह तो मेरा धर्म था। तो लाभ शंकर बोला, इंसानियत या प्रेमवश? तो मनोरमा कहने लगी, मैं तुम्हारे प्रश्न का कोई उत्तर नहीं देना चाहती। लाभ शंकर कहने लगा, आपको देना ही होगा मेरे प्रश्न का उत्तर। लाभ शंकर अब क्रोधित होकर बोला। मनोरमा को भी क्रोध आ गया और उसने लाभ शंकर के गाल पर एक थप्पड़ लगाते हुए कहा, यह है मेरा उत्तर। इतना कहकर वह आगे बढ़ गई। लाभ शंकर उसे जाता हुआ देखता रहा। मनोरमा कलश लेकर वापस आ चुकी थी। कलश को आंगन में रखकर वो शीघ्रता के संग अपने कक्ष में चली गई और अपने बिछौने पर जाकर बैठ गई। उसकी आंखों से निरंतर आंसू बह रहे थे। उसने धीरे से मन में कहा, क्षमा करना लाभ शंकर, मैं तुमसे प्रेम नहीं कर सकती, मैं विवश हूँ। तभी एकाएक बाहर से मनोरमा को पंडित जी ने पुकारा, मनोरमा पुत्री कहाँ हो तुम?
तो मनोरमा कहने लगी, जी अभी आई पिताश्री। इतना कहकर वह अपने कक्ष से निकलकर बाहर आई और पुजारी जी से कहने लगी, जी पिताश्री कहिए क्या बात है? मनोरमा ने कहा। तो पुजारी जी ने कहा, मैं ये कह रहा था पुत्री की संपूर्ण राज्य में चर्चा हो रही है कि राजमाता अवंतिका वापस यहाँ आने वाली हैं। पंडित जी बोले, तो क्या वे इस राज्य में नहीं रहती? मनोरमा ने पूछा। नहीं पुत्री, वे चंदनगढ़ में रहती हैं क्योंकि वहाँ उनकी ससुराल है। पंडित जी बोले, तो इस राज्य में कौन चलाता है? मनोरमा ने पूछा। तो पंडित जी कहने लगी, उनके सेनापति कुशाल बाहु इस राज्य को कार्यभार संभाले हुए हैं। पंडित जी ने बताया। तब तो वो राजमाता अवंतिका के लिए दो राज्यों को संभालना कठिन होता होगा ना पिताजी? मनोरमा कहने लगी। तो पंडित जी कहने लगे, अब तो उनके पुत्र वसंत वीर अपनी शिक्षा पूर्ण करके आ रहे हैं और वही इस राज्य को संभालेंगे, इसलिए वो राजमाता यहाँ आ रही हैं। इसलिए यही घोषणा करने वाली हैं कि अब ये इस राज्य के उत्तराधिकारी वसंत वीर ही होंगे। पंडित जी ने बताया। ओह, तो ये बात है पिताजी, किंतु आप किस कार्य हेतु यहाँ आए हैं? मनोरमा ने पूछा। तो पंडित जी कहने लगे, ओ ये बात तो मैं बताना ही भूल गया। राजमाता सब प्रथम राजकुमार को लेकर मंदिर के दर्शन करने आएंगी। उनके स्वागत हेतु तुम्हें मंदिर में नृत्य प्रस्तुत करना होगा। मैं यही बताने आया था, पंडित जी ने कहा। तो मनोरमा ने पूछा, तो क्या मुझे उनके स्वागत हेतु कुछ विशेष प्रकार का नृत्य करना होगा पिताश्री? तो पंडित जी कहने लगे, नहीं पुत्री, तुम्हें किसी विशेष प्रकार का नृत्य प्रस्तुत करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि तुम स्वयं में विशेष हो, अद्भुत हो। मेरी पुत्री जैसी पुत्री संसार में किसी की भी नहीं। तुम इतनी सुशील और आज्ञाकारी हो, मैं तुम्हें पाकर धन्य हो गया। तुम्हारी जैसी पुत्री तो केवल सौभाग्यशाली व्यक्तियों को ही प्राप्त होती है। पंडित जी बोले, धन्य है हो गई मैं तो पिताश्री, आप जैसे पिता को पाकर, आपके दिव्य संस्कारों के चिन्हों पर चलकर मैंने इतनी ख्याति पाई है। यह सब आपके ही मार्गदर्शन से संभव हो सका है और यह आपका ही आशीर्वाद स्वरूप है जो मैंने ग्रहण किया है। मुझे इन सभी के लिए सभी के हृदयों में स्थान मिला है, मनोरमा ने अपने पिता से कहा। तो उसके पिता कहने लगे, जीती रहो पुत्री, सदैव प्रसन्न रहो। और तो मनोरमा कहने लगी, जी पिताश्री, अब मेरे प्रति आपकी प्रशंसा पूर्ण हो गई हो तो यह भी बता दीजिए कि भोजन में क्या बनाऊं? मनोरमा ने पूछा। तो पंडित जी कहने लगे, पुत्री आज तो हलवा पूरी खाने का मन हो रहा है और साथ में सीताफल की तरकारी हो तो आनंद आ जाएगा। पंडित जी ने कहा। तो वह कहने लगी मनोरमा, और कुछ ही भी कुछ की बस इतना ही पर्याप्त होगा? मनोरमा ने पूछा। तो पंडित जी कहने लगे, बस बस इतना ही पर्याप्त होगा, अब इससे अधिक कुछ और खाने की कामना हुई तो पेट प्रसन्न करने लगेगा। वाह बाबा जी, बुढ़ौती आ गई है, परंतु जीवा को अभी भी स्वादिष्ट व्यंजनों की आशा है। और इतना कहकर जो पंडित जी हंस पड़े और साथ में मनोरमा मनोरमा भी हंस रही। तो मैं पाकशाला में भोजन पकाने जा रही हूँ, आप तब तक प्रतीक्षा कीजिए। इतना कहकर मनोरमा पाकशाला की ओर जाने लगी। तो पंडित जी बोले, ठहरो पुत्री, अभी कुछ और कहना था। मनोरमा रुकी और, और अपने पिताश्री से कहने लगी, कहिए पिताश्री। तो पंडित जी कहने लगे, वो पता नहीं किसी स्थान से एक नवयुवक आया है, रात्रि भर मंदिर के समीप वाले वृक्ष के तले विश्राम करता रहा। मैं जब प्रातः वहां से निकल रहा था तो उसने मेरे चरण स्पर्श किए। तब मैंने उससे पूछा, पुत्र कौन हो तुम, यहाँ किस लिए आए हो? तब वह बोला, महात्मा जी, मुझे किसी के दर्शनों की अभिलाषा है। मुझे ज्ञात है कि वो इसी राज्य में है, परंतु मैं उसे अभी तक खोज नहीं पाया हूँ। जब उसे खोज लूंगा तो यहाँ से चला जाऊंगा। तो क्या तब तक मैं इस वृक्ष के तले अपना डेरा डाल सकता हूँ? मुझे उसकी बात सुनकर उस पर दया आ गई और मैंने उससे पूछा, तुम्हारा नाम क्या है पुत्र? तब वो बोला था, जी मेरा नाम लाभ शंकर है। तब मैंने उससे पूछा, तुम क्या मुझे उसका पता बता सकते हो ताकि मैं भी उसे खोजने में तुम्हारी सहायता कर सकूं? तब वह बोला था, नहीं महात्मा जी, यह कार्य मैं ही करूंगा और मैं आपको अन्यथा कष्ट नहीं देना चाहता। महात्मा जी ने, पुजारी जी ने कहा, इसमें कष्ट कैसा पुत्र, मैं इस मंदिर का पुजारी हूँ, लोगों की सहायता करना मेरा धर्म है और कर्तव्य है। मैंने उससे कहा था। तब वह बोला, तब वो बोला था कि नहीं महात्मा जी, आप तो केवल मुझे इस वृक्ष के तले शरण लेने की आज्ञा दे दीजिए, यही मेरे लिए पर्याप्त होगा। तब मैंने उससे कहा था कि तुम आज से इस वृक्ष के तले नहीं, मंदिर की धर्मशाला में रहोगे। यह सुनकर वह व्यक्ति बहुत प्रसन्न हुआ था। महात्मा जी कहने लगे, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने मेरी समस्या का समाधान कर दिया। तब मैंने उससे कहा था, तुम अपने भोजन की चिंता मत करना, तुम इस राज्य के अतिथि हो, इसलिए तुम्हारा भोजन मेरी पुत्री दे जाया करेगी। यह सुनकर वो बोला, आपने मेरी प्रसन्नता को दुगना कर दिया महात्मा जी, और प्रसन्नता के कारण उसने मेरे चरण स्पर्श कर लिए बेटी, अब मैं वहां से चला गया। पुजारी जी की बात सुनकर मनोरमा खींच उठी और बोली, पिताश्री यह आपने क्या किया? किसी अपरिचित के लिए भला मैं क्यों भोजन पकाऊं? और पुजारी जी कहने लगे, ऐसा मत बोलो पुत्री, वो हमारा अतिथि है, पुण्य मिलेगा उसके लिए भोजन पकाकर। तब मनोरमा बोली, पिताजी कोई मुझे कोई पुण्य नहीं कमाना। तब उसकी पंडित जी कहने लगे, नहीं पुत्री, अतिथि का सत्कार करना हमारी परंपरा है, जाओ शीघ्र ही भोजन पकाओ और उस अतिथि को दे कर आओ, वह भूखा बैठा होगा। पंडित जी ने कहा। तो मनोरमा कहने लगी जी, और उसका उतरा हुआ मुख लेकर पाकशाला की ओर चली गई। कुछ ही समय पश्चात मनोरमा ने भोजन पका लिया और भोजन परोसकर वह उसने पंडित जी को पुकारा, पिताश्री आइए, भोजन परोस दिया है। पंडित जी पाकशाला में आए और मनोरमा से बोले, पहले तुम लाभशंकर को भोजन देकर आओ, उसके पश्चात ही मैं भोजन करूंगा। मनोरमा को अपने पिता की आज्ञा का पालन करना ही पड़ा और उसने एक पीतल की थाली में भोजन परोसा। उसने एक पत्तल से उसे ढका और साथ में एक पीतल के छोटे से कलश में जल भरकर वो लाभशंकर को भोजन देने चल पड़ी। वो धर्मशाला में पहुंची तो लाभशंकर के अतिरिक्त वहां पर और भी अतिथि थे। वो लाभशंकर के निकट जाकर उससे बोली, यह तुम्हारा भोजन थाली और कलश अपने पास ही रखना, मैं रात्रि का भोजन देने आऊंगी तब संग लेती जाऊंगी। मनोरमा को अपने कक्ष में देखकर लाभशंकर के मुख पर उस समय अत्यधिक प्रसन्नता के भाव आ गए। वो अभिनय करते हुए बोला, देवी मनोरमा, आपने यहाँ आने का कष्ट क्यों किया? मुझे बुला लिया होता। तो मनोरमा कहने लगी, जी मैं अपरिचितों को अपने घर में आने का अवसर ही नहीं देती हूँ। तो लाभशंकर ने कहा, किंतु हृदय में आने का अवसर तो देती हैं ना। मनोरमा बोली, अपनी मर्यादा में रहिए, आपको अनुचित सीमाएं लांघने की कोई आवश्यकता नहीं है। लाभशंकर बोला, जी मैं आपका कार्य सरल करने का प्रयास कर रहा हूँ। मनोरमा कहने लगी, रहने दीजिए, आपकी कोई आवश्यकता नहीं है, मैं कठिन कार्य भी सरलता पूर्वक कर सकती हूँ। तब लाभशंकर कहने लगा, जी मुझे यह बात मालूम है और मैं यह भी आपसे ही सीखने का प्रयास कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे एक भी कठिन कार्य पूर्ण करना है। तो मनोरमा बोली, जी मुझे आपका वो कठिन कार्य ज्ञात करने में कोई जिज्ञासा नहीं है। तो लाभशंकर कहने लगा, सही है, वो आपको मालूम है, मुझे आपको बताने की आवश्यकता भी नहीं है। तब मनोरमा कहने लगी, मेरे पास आपके संग वार्तालाप करने का समय व्यर्थ नहीं कर सकती मैं अपना। और इतना कहकर मनोरमा वहां से चली गई और लाभशंकर उसे जाते हुए देखकर मुस्कुराता रहा। मनोरमा के जाने के पश्चात लाभशंकर ने भोजन किया और राज्य में भ्रमण हेतु निकल गया। उधर लाभशंकर की माता माया की दशा बिगड़ती जा रही थी। उसका पुत्र जो अभी तक लौटा नहीं था, और वो देवव्रत के पास जाकर बोली, भ्राता देवव्रत, लाभशंकर अभी तक नहीं लौटा, न जाने वन में उसके संग क्या हो रहा होगा। यदि वो बुढ़िया कोई पिशाचनी हुई और मेरे पुत्र का रक्त पी लिया तो मुझे तो अत्यधिक डर लग रहा है। आप उसके पास शीघ्रता पूर्वक जाइए और पता कीजिए कि वो कैसा है। तब देवव्रत कहने लगा, आप व्यर्थ ही चिंता कर रही हैं माया बहन, कुछ भी नहीं होगा आपके पुत्र को। उसके पास जाइए, माया कहने लगी, और उसे संग लेकर लौटिए। तो देवव्रत बोला, जी माया बहन, मैं शीघ्र ही जाता हूँ। और माया कहने लगी, ठीक है, मैं मार्ग के लिए कुछ भोजन बांध देती हूँ और लाभशंकर भी खा लेगा, माया कहने लगी। तो देवव्रत बोला, ये तो ठीक रहेगा। और देवव्रत माया के कहे अनुसार उस राज्य की ओर चल पड़ा, किंतु न जाने उसे उस राज्य के विषय में कुछ ज्ञात था और न ही वहां का मार्ग ज्ञात था, किंतु तब भी वो लाभशंकर को खोजने निकल पड़ा।
अत्यधिक लंबा मार्ग तय करने के उपरांत उसे दूर से एक भव्य सेना दिखी और उसके मध्य में दो हाथी थे, जिस पर सोने के सिंहासन थे। उनमें से एक सिंहासन पर महिला थी और दूसरे सिंहासन पर कोई नवयुवक था। देवव्रत ने अनुमान लगाया कि ये कोई राजकुमार है और संग में इनकी माता होंगी। जब वो सेना देवव्रत के अत्यधिक समीप से निकली तो देवव्रत ने एक सैनिक से पूछा, ये सैन, सेना कहाँ जा रही है और ये कौन है? तब सैनिक बोला, ये चंदनगढ़ के राजकुमार हैं और अब अपने ननिहाल का राजपाट संभालने जा रहे हैं। इनके संग इनकी माताजी हैं। तो क्या मैं भी आप लोगों के संग चल सकता हूँ? देवव्रत ने पूछा। तो उस सैनिक ने कहा, अवश्य, चलिए, हमारा राज्य आकर आपका मन प्रसन्न हो जाएगा। वह सैनिक कह रहा था तो देवव्रत उनके साथ साथ चल पड़ा।